जय श्री कृष्ण। आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे physical education का topic laws of motion by Sir Isaac Newton. इसमें आपको स्क्रीन पर इंग्लिश में नोट्स अवेलेबल हैं और जो मैं पढ़ाऊँगी वो होगा हिंदी में, तो ध्यान से सुनिएगा। शुरू करते हैं Newton's first law of motion से। इस लॉ में कहा गया है कि एक बॉडी अगर rest state में है तो rest state में ही रहेगी और अगर motion में है तो motion में ही रहेगी। Body esi state में रहेगी जब तक कि कोई external force body के स्टेट को badlne ke liye नहीं apply kiya jayega। Newton second law of motion, इस law में कहा गया है कि किसी object का acceleration उसे पैदा करने वाले force के directly proportional होता है और mass के inversely proportional होता है। इसकी एप्लीकेशन है, अगर कोई बेसबॉल खिलाड़ी ball को दुगने force से मारता है तो जिस rate पर ball speed accelerate karegi speed double हो जाएगी। फुटबॉल खिलाड़ी बाकी खिलाड़ियों की direction को slow कर सकते हैं, रोक सकते हैं या reverse कर सकते हैं। ये depend करता है कि वे कितनी force और किस direction में जनरेट करते हैं। Newton's third law of motion, ये law कहता है कि हर एक action के लिए हमेशा equal and opposite reaction होता है। ये law बताता है कि किसी body का क्या होता है जब वह दूसरी body पर force लगाता है। इसकी एप्लीकेशन है, एक swimmer पानी में, पानी के medium से खुद को inspire करता है क्योंकि पानी उसके हाथों को पुश करने के action का oppose करने के लिए significant counter force provide करता है, जिससे उसे movement करने की allowance मिलती है। एक athe एक सॉलिड सरफेस से ऊंची छलांग लगा सकता है क्योंकि ये रेत या दूसरे अनस्टेबल सरफेस के ऑपोजिट उसके शरीर का उतना ही force लगाता है जितना वह जनरेट करने के कैपेबल होता है। तो ये है Newton laws of motion and उसकी एप्लीकेशंस।